नमस्कार, welcome you all to study IQ. मैं हूं prashant dhawan। Now recently Turkey के प्रेसिडेंट Erdogan ने एक बहुत बड़ी बात कही है। उन्होंने ये कहा है कि बहुत ही जल्द हो सकता है कि Israel अटैक करे Turkey को। यहाँ पे आप देख पाएंगे टाइम्स ऑफ Israel का आर्टिकल है। ये जो स्टेटमेंट है Erdogan की वायरल हो रही है पूरी दुनिया में। यहाँ पर लिखा है कि Erdogan claims Israel will come for Turkey if it defeats Hamas. जैसे ही Hamas को Israel हरा देगा उसके बाद Israel का अगला टारगेट होने वाला है Turkey. नाउ ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इन डेप्थ इसको डिस्कस करते हैं कि Turkey किस तरीके से Hamas की हेल्प कर रहा है और क्यों पॉसिबिलिटी है कि मिडिल ईस्ट में एक लार्जर war हो सकती है जिसमें Turkey और Israel डायरेक्टली इन्वॉल्व होंगे और इसमें कहीं ना कहीं आप कह लीजिए इंडिया और पाकिस्तान का भी दूर से रोल इवेंचुअली बनता हुआ दिखेगा। डिस्कस करते हैं ये सब, मगर पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट मैसेज। कुछ ही घंटों में studyiq की सेल खत्म होने वाली है, 12 बजे सेल खत्म हो जाएगी रात के। तो आपके पास अपॉर्चुनिटी है कि studyiq का जो ऑफलाइन कोर्स है ये आप हैवी डिस्काउंट के अंडर परचेज कर सकते हैं। सिंपली कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे studyiq का ऑफलाइन कोर्स, जिसमें आप करोल बाग में studyiq का जो सेंटर है वहां पे जाके पढ़ पाएंगे। और जो ये प्राइस यहाँ पर लिखा है ये पे करने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज करिए PD10 and there will be a heavy discount. इस कोर्स की क्लासेस आप ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों देख पाएंगे और ये पहली बार है जब studyiq offline centre में आपके लिए कोर्सेज लेके आया है। सिर्फ 100 सीट्स हैं यहाँ पर, they will be filled very soon. So use करिए code PD10 and save money. Now Israel और Hamas की war आप अगर देखो तो 7 से 8 महीने इस war को हो चुके हैं और अब डर यह है कि ये एक फॉरएवर war ना बन जाए। जिस तरीके से रशिया फंस चुका है यूक्रेन में, वैसा ही Israel के साथ ना हो जाए Hamas के केस में, क्योंकि Hamas ने देखिए गुरिल्ला वॉरफेयर टैक्टिक्स अपना लिए हैं। हाल ही में वॉल स्ट्रीट जर्नल का इस पे एक आर्टिकल आया था कि Hamas हार नहीं मान रहा। आपके सामने है, 7-8 महीने हो चुके हैं, Israel की मिलिट्री ने जहां भी ये बॉम्बिंग कर सकते थे की है, मगर अभी भी Hamas का ऑल टुगेदर जो वजूद है ये मिटा नहीं है। Hamas आज भी जिंदा है और Hamas को जिंदा रखने में एक बहुत ही बड़ा रोल है Turkey का। लोग एक्चुअली भूल जाते हैं, लोग सोचते हैं कि Hamas को तो प्राइमरली ईरान ही सपोर्ट कर रहा है। नहीं, हाल ही में क्या हुआ कि Turkey ने पूरी दुनिया को यह बताया कि Hamas के 1000 लोग Turkey के हॉस्पिटल्स में ट्रीटमेंट ले रहे हैं। और जब Erdogan से पूछा गया कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, Hamas ने तो Israel पे अटैक किया था, तो Erdogan ने यह कहा, Erdogan के हिसाब से Hamas एक आतंकवादी संगठन नहीं है। इन्होंने ये कहा कि देखिए Gaza में इलेक्शन हुए थे और Hamas को मेजोरिटी मिली है, लोगों ने Hamas को चुना है, तो इनके हिसाब से Hamas एक पॉलिटिकल एंटिटी है। बाय the way, मैं इंडिया का सिटीजन हूं, इंडियन गवर्नमेंट ने भी अभी तक ऑफिशियली Hamas को एक आतंकवादी संगठन डिक्लेयर नहीं किया है। Hamas को आतंकवादी यूरोपियन कंट्रीज, यूएस, वेरियस और कंट्रीज मानती हैं, मगर Erdogan यहाँ पर यह कह रहे हैं कि बिल्कुल मैं सपोर्ट करता रहूंगा Hamas की, Hamas के लोगों को ट्रीटमेंट दूंगा, फ्री में ट्रीटमेंट दिलवाऊंगा Turkey में, क्योंकि Hamas कुछ गलत नहीं कर रहा इनके हिसाब से।
और आगे देखो, Erdogan ने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात रेज करी है अखंड Israel की। जी हाँ, अनडिवाइडेड Israel, एंशिएंट Israel जो कई इजरायली लोग क्लेम करते हैं इवेंचुअली वापस बनेगा। यहाँ पे आप देख पाओगे Erdogan ने पहले तो ये कहा है कि Israel इनके हिसाब से एक आतंकवादी देश है और ये कह दिया कि Hamas को Turkey सपोर्ट करता रहेगा, क्योंकि जैसे ही Hamas कंप्लीटली हार जाता है अगला जो टारगेट है Israel का ये होगा एनाटोलिया। अब यहाँ पे आप कहोगे एनाटोलिया ये कौन सा देश है? इधर आप देख पाओगे ये कमेंट है Erdogan की, ये कह रहे हैं do not think that Israel will stop in Gaza unless it stopped. This rogue and terrorist regime will set its sights on Anatolia. Now Anatolia देखिए एक ज्योग्राफिकल रीजन है, जो मॉडर्न डे Turkey है ना, वो जिस लैंड पर है उसे हम कहते हैं एनाटोलिया। हिस्टोरिकली इसे एनाटोलिया ही कहा जाता था। Turkey नाम आप कह लीजिए बहुत ज्यादा बाद में आया है। ऑफ कोर्स आज के समय ये खुद को Turkey नहीं तुर्की कहते हैं। नाउ फिर अगर हम बात करें एंशिएंट Israel की, तो ये जो आप यहाँ पर देख रहे हैं सारा पार्ट, ये कई Israel के लोग कहते हैं कि ये एंशिएंट Israel का पार्ट हुआ करता था और उसमें एनाटोलिया का भी बहुत सारा रीजन आता था। तो Erdogan यहाँ पर यही कह रहे हैं कि जिस तरीके से Israel आगे बढ़ रहा है, जिस तरीके से ये लगातार Gaza की ज़मीन कब्जा चुके हैं, वेस्ट बैंक में भी आपको पता है बहुत सारी ज़मीन Israel कब्जा चुका है, ये कह रहे हैं कि इवेंचुअली Israel अपना जो एक एंशिएंट इनका एम्पायर हुआ करता था वो बनाने के लिए निकला है और इनके हिसाब से इवेंचुअली ये Turkey का जो एरिया है ये भी कब्जाने के लिए आएंगे। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि ये एक्चुअली Turkey की रक्षा कर रहे हैं Hamas को सपोर्ट करते हुए। नाउ अब यहाँ पे आप पूछोगे कि इस सब का इम्पैक्ट इंडिया पे कैसे आएगा। देखो पाकिस्तान पे कैसे आएगा ये ऑलरेडी आप समझ चुके होंगे। अगर कल को खतरा आया Turkey पे, और मैं आपको बता रहा हूं आएगा इवेंचुअली, बिल्कुल Israel Turkey के पीछे भी भागेगा। जिस तरीके से आपने देखा होगा रिलेशंस बिल्कुल टूट चुके हैं Israel Turkey के बीच में, ट्रेड सस्पेंड हो चुका है, दोनों कंट्रीज एक दूसरे को कह रहे हैं कि एक कंट्री आतंकवादी है, Israel कहता है कि Erdogan एक तानाशाह है, डिक्टेटर है। तो रिलेशंस ऑल टाइम लो पे हैं। पाकिस्तान तो ऑटोमेटिकली Turkey के सपोर्ट में यहाँ पे इन्वॉल्व हो जाएगा। इंडिया की अगर मैं बात बोलूँ तो इंडिया पे देखिए प्रेशर आने वाले टाइम में बढ़ने वाला है कि इंडिया Hamas को एक आतंकवादी संगठन डिक्लेयर करे, क्योंकि देखो Israel को ऑल टुगेदर Hamas को कंप्लीटली फिनिश करना होगा अपने जियोपॉलिटिकल गोल्स को अचीव करने के लिए। अगर Hamas बच जाता है तो जो भी Israel ने किया है, जो भी यूएसए का पैसा खर्चा, खुद का पैसा खर्चा, अपने सोल्जर्स को यहाँ पे काम पे लगा दिया, ये सारा आप कह लीजिए इनका जो भी एफर्ट था सब वेस्ट चला जाएगा अगर Hamas वापस कुछ ही हफ्तों में खड़ा हो गया। तो आने वाला टाइम देखिए बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। और मैं आपको बता दूं Israel की तरफ से हैवी प्रेशर आएगा इंडिया पे, ना सिर्फ इंडिया पे, सब कंट्रीज पे जो Hamas को एक आतंकवादी संगठन नहीं मानते कि you have to pick a side, Hamas को एक आतंकवादी संगठन डिक्लेयर करो। तो इस पर्टिकुलर केस में मैं जानना चाहूंगा आपके हिसाब से इंडिया को क्या करना चाहिए, क्या हमें Israel का सपोर्ट करना चाहिए या फिर आप मानते हैं कि Turkey भी ट्रेड के हिसाब से इंडिया के लिए इतना इंपॉर्टेंट है कि हम Turkey के साथ रिलेशंस बिल्कुल ख़राब नहीं कर सकते। तो आप बताइए लॉन्ग टर्म में आपके हिसाब से इंडिया को Israel के सपोर्ट में आना चाहिए या फिर बिल्कुल न्यूट्रल रहो? जो अभी स्टांस है ये इंडिया के लिए परफेक्ट है, क्योंकि सिचुएशन बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होने वाली है आने वाले टाइम में। और अगर आप सोच रहे हैं Turkey और Israel के बीच में सीरिया नहीं आता, बिल्कुल आता है। मोस्ट प्रॉब्ली ये Turkey का ही अनुमान है कि Israel के टैंक सीरिया पार करके या फिर इनकी जो नेवी है ये जो सदर्न Turkey है इसको अटैक कर सकती है आने वाले टाइम में। और मैं आपको ये बता दूं, Erdogan यहाँ पर बिल्कुल गलत नहीं कह रहे। मैं इमेजिन कर सकता हूँ एक जियोपॉलिटिकल रियलिटी बन सकती है कि Turkey को इवेंचुअली Israel का अटैक फेस करना पड़े। तो आने वाला टाइम देखिए बहुत ही अनसर्टेन होगा। कुछ अपडेट्स आती हैं तो मैं आपके लिए अपडेटेड वीडियो ले आऊंगा। For the time being this is the end of this video. Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.